हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class twelfth physics NCERT chapter one में आज का महत्वपूर्ण टॉपिक है, एक समान विद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किए गए कार्य की गणना करनी है। ये आज का टॉपिक है, ये प्रश्न है। ऐसा ही प्रश्न पूछा जाता है कि एक समान विद्युत क्षेत्र है, उसमें वैद्युत द्विध्रुव है, उसको यदि हम घुमा रहे हैं तो उसमें कितना कार्य करना पड़ेगा, उसकी गणना करनी है। तो क्वेश्चन से थोड़ा बहुत रूपरेखा आपका तैयार हो जाता है। पहले आपको क्वेश्चन समझना है। क्वेश्चन क्या कहता है? एक समान विद्युत क्षेत्र, मतलब हमें एक समान विद्युत क्षेत्र पहले मानना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर हम मान के चलते हैं, जो आपको ई दिख रहा है प्यारे भाइयों, ये एक समान विद्युत क्षेत्र है। क्या है? एक समान विद्युत क्षेत्र है। इसके बाद विद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में, यानी एक वैद्युत द्विध्रुव भी मान के चलते हैं, जैसे ए बी एक वैद्युत द्विध्रुव है, मतलब दो ध्रुवों से निर्मित है। जैसे आपके पास प्लस क्यू और माइनस क्यू है, दो ध्रुव से निर्मित है। अब इसको हम घुमाएंगे, जैसे अभी यहाँ पर मान लीजिए मूल अवस्था में यहाँ पे ए बी रखा हुआ है, इसको यदि हम घुमाएं तो यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा माइनस क्यू और ये प्लस क्यू घूम करके ऐसे स्थित हो गया। मतलब ई के साथ पहले मान के चलते हैं थीटा वन कोण बनाया था, इसके बाद इसको हम घुमा दिए तो थीटा टू कोण बन गया। मतलब थीटा वन से थीटा टू कोण तक घुमाने में कुछ ना कुछ कार्य करना पड़ेगा, उसी की गणना करनी है। ठीक है ना, क्लियर। पहले क्वेश्चन को इतनी ध्यान से समझें कि क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, उससे रूपरेखा तैयार करें। क्वेश्चन से ही आंसर स्टार्ट होता है। तो हमने मानकर चला कि एक समान वैद्युत क्षेत्र ई है, क्वेश्चन पे ही देख रखा है एक समान, जिसमें वैद्युत द्विध्रुव है पी क्यू, जिसका द्विध्रुव आघूर्ण पी है, तब उस पे भैया एक बलयुग्म आघूर्ण लगता है, जो कि इसके पहले मैंने वीडियो अपलोड किया था, बलयुग्म आघूर्ण का व्यंजक टाउ बराबर पी ई साइन थीटा। तो हम माना मान के चलेंगे प्यारे भाइयों कि माना आपके पास क्या है, एक समान विद्युत क्षेत्र ई है, जिस पर क्या है, एक वैद्युत द्विध्रुव है ना, क्या है, रखा हुआ है, जिसका द्विध्रुव आघूर्ण पी है। या कि हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि बी द्विध्रुव आघूर्ण वाला वैद्युत द्विध्रुव किसी वैद्युत क्षेत्र ई में थीटा कोण बनाते हुए रखा गया है, तब इस पर बलयुग्म आघूर्ण लगेगा टाउ बराबर पी ई साइन थीटा। तो इतना आपको लिखना ही पड़ेगा, तो चलिए लिख लेते हैं। फिर छात्रों इतना आपको लिखना है कि माना पी द्विध्रुव आघूर्ण वाला एक वैद्युत द्विध्रुव है, किसी विद्युत क्षेत्र ई के साथ थीटा कोण बनाते हुए रखा गया है, तब इस द्विध्रुव पर कार्य करने वाले बलयुग्म का आघूर्ण कितना होगा प्यारे भाइयों। तो बलयुग्म का आघूर्ण पिछले आप व्यंजक में पढ़े थे, tau is equal P E sine theta, ये बलयुग्म का आघूर्ण है, इसको आप समीकरण एक दे सकते हैं। इतना क्लियर हो गया कि माना पी द्विध्रुव आघूर्ण वाला एक वैद्युत द्विध्रुव किसी द्विध्रुव क्षेत्र ई के साथ थीटा कोण बनाते हुए रखा गया है। डायग्राम में आप बखूबी के साथ समझ सकते हैं कि आपके पास ये पी द्विध्रुव वाला द्विध्रुव है, है ना, पी द्विध्रुव आघूर्ण वाला एक वैद्युत द्विध्रुव है जो कि एक समान विद्युत क्षेत्र ई पर थीटा कोण बनाते हुए रखा गया है। अब इसको हम क्या करेंगे, घुमाएंगे, तो घुमाने में एक बलयुग्म का आघूर्ण होगा जो किसके बराबर होगा, Tau is equal P E sine theta. इतना क्लियर प्यारे भाइयों, इतना आप समझ सकते हैं। अब हम पहले मान के चलते हैं अल्प कोण घुमा दें। जैसे देखिए, एक आप यदि अल्प कोण के लिए निकालेंगे और फिर एक विस्तृत क्षेत्र के लिए निकालेंगे प्यारे भाई, तो समाकलन कर देंगे। यदि छोटा सा क्षेत्र का क्षेत्रफल आपको पता है और उसे हम बड़े से क्षेत्र का क्षेत्रफल निकालना चाहें तो समाकलन करते हैं। वहीं यदि इसके अपोजिट यदि बड़ा सा क्षेत्र दे के रखा है, छोटा सा क्षेत्र निकालना है तो अवकलन कर देते हैं। तो हम यदि छोटे से क्षेत्र का कार्य निकालें कि डी थीटा घुमाने में किया गया कार्य, तो फिर हम क्या करेंगे प्यारे भाइयों, पूरा घुमाने में कितना कार्य करना पड़ेगा तो समाकलन कर देंगे। सिंपल तरीका। तो अपन को लिखना क्या है कि अल्पकोण डी थीटा, डी थीटा सॉरी, अल्पकोण क्या लिखना है, अल्पकोण द्विध्रुव को ऐसा लिख सकते हैं, द्विध्रुव को अल्पकोण डी थीटा घुमाने में किया गया कार्य। ओके, अल्पकोण घुमाएंगे तो कितना कार्य करना पड़ेगा, तो अल्पकोण घुमाने में अल्प कार्य करना पड़ेगा, वो अल्प कार्य कितने के बराबर होगा, डी डब्ल्यू के बराबर। ठीक है, और कार्य बराबर क्या होता है, बल, तो बल युग्म आघूर्ण क्या लग रहा है, टाउ, और विस्थापन कितना कोण, D theta into D theta. इतना क्लियर हो गया प्यारे भाइयों। अब हम समीकरण एक से मान रख दी तो डी डब्ल्यू इक्वल टाउ बराबर कितना है, P E sine theta into D theta, और समीकरण ये कहाँ से आया, समीकरण एक से, ऐसा लिख सकते हो ब्रैकेट में, समीकरण एक से हमने रखा है इसका मान। ओके, इतना क्लियर हो गया भाई। डी डब्ल्यू क्या है, अल्पकार्य है, और हमने कहा ना कि जब विस्तृत कार्य निकालना होता है, बड़े क्षेत्र का निकालना होता है, तो क्या करना पड़ता है, समाकलन। तो हम इसको मान के चलते हैं कि थीटा वन था पहले और थीटा टू तक घुमा रहे हैं। जैसे आप डायग्राम पे देखें, अभी माना मान के चलते हैं, जैसे हमारे पास ये थीटा है तो पहले मूल स्थित थीटा वन है, जब इसको घुमाएंगे तो कोण तो बदल जाएगा, तो कोण अपना मान लीजिए थीटा टू हो जाएगा, समझ रहे हैं ना, तो कोण बदलता है, तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज में नहीं रहना है। मतलब थीटा वन प्रारंभिक स्टेज है, थीटा टू सेकेंडरी स्टेज है, मतलब प्राथमिक स्तर पर थीटा वन रखा हुआ था और जब हमने घुमा दिया तो कुछ ना कुछ कोण में परिवर्तन आया, तब उस पर कितना कार्य करना पड़ेगा उसकी हम गणना करते हैं। तो थोड़ा सा आगे आपको लिख लेना प्यारे भाइयों कि वैद्युत द्विध्रुव को कहां से कहां तक हमने कहा, थीटा वन से थीटा टू तक घुमाने में किया गया कुल कार्य। तो हमने आपको बताया कि समाकलन कर देंगे समीकरण दो में। कैसे समाकलन, जैसे डी डब्ल्यू है तो समाकलन कर देंगे, ठीक, इधर भी समाकलन कर देंगे, पी ई साइन थीटा, क्या P E sine theta D theta हो जाएगा, कहाँ से कहाँ तक, थीटा वन से थीटा टू तक, ये लिमिट होता है किया गया कार्य। ठीक है, समाकलन करेंगे तो कितना आ जाएगा प्यारे भाइयों, समाकलन करने पर डी डब्ल्यू का समाकलन डब्ल्यू हो जाएगा। यहाँ पर जो भी कांस्टेंट है उसे बाहर ले लो, जैसे पी ई है उसे बाहर ले लो, ठीक है, कहाँ से, थीटा वन से कहाँ तक, थीटा टू तक, किसका समाकलन होगा, साइन थीटा डी थीटा का।
अब आप बताओ साइन थीटा का समाकलन क्या होता है, W इक्वल कितना हो जाएगा, पी ई साइन थीटा का समाकलन क्या होता है, समाकलन बताना है तो माइनस कॉस थीटा होता है। क्या माइनस कॉस थीटा होता है। क्लियर। समाकलन का फार्मूला आपको पता होना चाहिए। यदि मैथ्स के स्टूडेंट है तो आपको तो कंपलसरी है, याद ही होना चाहिए। यदि आप साइंस के, यदि बायोलॉजी के स्टूडेंट तो भी इलेवेंथ क्लास में physics में आपने पढ़ा होगा। ठीक है, इतना क्लियर। अब क्या करते हैं प्यारे भाइयों, लिमिट लगाना है। पहले अपर लिमिट लगाते हैं। अपर लिमिट का मतलब ऊपर वाला, मतलब माइनस कॉस थीटा टू हो जाएगा, फिर बीच में माइनस लगाते हैं, फिर अपर लिमिट तो माइनस कॉस थीटा वन हो जाएगा। यहाँ पे लोग कंफ्यूज बहुत होते हैं, कैसे कि सर बीच में भी माइनस और माइनस, अच्छा उसके साथ एक माइनस ऑलरेडी था इसलिए दोनों के साथ पहले थीटा टू रखे फिर थीटा वन, और दोनों के बीच में माइनस होता है इसलिए इसको अपन ने ऐसा अरेंज कर दिया। डब्ल्यू इक्वल पी ई, यदि हम कह दें प्यारे भाइयों ये माइनस माइनस प्लस, और प्लस के कारण इसको पहले लिख दें तो कॉस थीटा वन कर सकते हैं आप, और ये माइनस कारण इसको बाद में लिख दें कॉस थीटा टू लिख सकते हैं। इतना क्लियर हो गया, इतना कंप्लीट है। और यहीं पर यदि हम कह दें कि यही किए गए कार्य के लिए व्यंजक है तो बिल्कुल कंपलसरी है। यदि मैं यहाँ पर कह दूं यही किए गए कार्य के लिए व्यंजक है, कार्य के लिए व्यंजक है, ठीक, इतना क्लियर तो आपको डाउट नहीं होना चाहिए, इतना आपका कंपलसरी है, इतना बन गया। ठीक, थोड़ा सा और यदि हम मान के चलते हैं कि प्रारंभिक स्थिति में मान लीजिए थीटा कितना रहा हो, जीरो डिग्री रहा हो, कि, कितना भी मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि यदि हम प्रारंभिक स्टेज में थीटा मान ली, कुछ भी मान सकते हो, पाई बाई टू मान लो, हमारे पास तो इतना पता नहीं कि कितना कोण बनाते हुए रखा गया है, तो हम कुछ भी मान सकते हैं। जैसे जीरो डिग्री मान के चलते हैं कि पहले हमारे पास थीटा है और लास्ट में कितना कोण आ गया, थीटा बराबर जीरो आ गया। जैसे थोड़ा सा डायग्राम के माध्यम से समझते हैं, बिना डायग्राम के यहाँ पे नहीं समझ पाएंगे आप। जैसे मान लीजिए यहाँ पर थीटा कोण बनाते हुए रखा हुआ है, ठीक है ना, क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं। हाँ, और यदि लास्ट में कितना हो गया भैया, जीरो डिग्री हो गया, समझ रहे हैं, तब यदि हम कह दें कितना तो अलग आ सकता है। और यदि हम कह दें कि जीरो डिग्री से प्रारंभ में ही जीरो डिग्री रहा हो, जीरो डिग्री से थीटा कोण तक घुमाने में कितना किया गया कार्य, तो एक स्टेज हम यहाँ पर निकाल कर आपको दिखा देते हैं कि द्विध्रुव को, द्विध्रुव को थीटा वन बराबर जीरो मान के चलते हैं से थीटा टू बराबर थीटा कोण घुमाने में, घुमाने में क्या किया गया कार्य, किया गया कार्य कैसे निकलेगा समझिएगा। W बराबर W रहने दो, PE रहने दो, अच्छा थीटा वन हमने जीरो डिग्री माना तो कॉस जीरो डिग्री मान लो माइनस, और थीटा टू बराबर थीटा माना हमने, इतना हो गया। कॉस जीरो का मान कितना होता है, एक होता है, क्योंकि कॉस नब्बे का मान होता है जीरो, तो W बराबर हो जाएगा PE one minus cos theta, ये हो गया।
अधिकतम आपको यहीं तक लगाना है और आपका आंसर हो जाता है कंप्लीट। तो इस प्रकार से आज का व्यंजक हो जाता है कंप्लीट। एक समान विद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किए गए कार्य के लिए गणना निकल आया। ठीक है प्यारे भाइयों, इसके पहले जो भी वीडियो उसे आप लोग देखे होंगे और अब अगला वीडियो आएगा एक समान विद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा की गणना करनी, उसकी भी हम गणितीय व्याख्या निकाल देंगे। तो आप लोगों से एक गुजारिश है कि वीडियो यदि पूरा देखना तो प्लेलिस्ट जरूर विजिट कर लें। और प्यारे भाई यदि आपको नोट्स चाहिए हो तो छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास मेरा पर्सनल नंबर है। हंड्रेड रुपये में ऑल चैप्टर के विधिवत नोट्स आपको मिल जाएंगे, चिंता करने की जरूरत नहीं है, बेहतरीन आप तैयारी कर सकते हैं। किसी भी स्टेट बोर्ड से हो, एनसीईआरटी पैटर्न में यदि आप पढ़ाई कर रहे हैं तो पूरा हेल्पफुल होगा। वीडियो आपको Shiv Coaching Classes में, टेंथ क्लास के Shiv Coaching Classes टू में और इलेवेंथ क्लास के बच्चों के लिए हम Shiv Coaching Classes two point zero कर दिए ताकि सभी बच्चों को अलग अलग से पढ़ाई कर सकें। ओके, चलिए प्यारे भाइयों, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।